Hello, welcome to Ken Studies CAPF AC 2021 के इंटरव्यू के लिए आज हम इस वीडियो में लैंग्वेज के बारे में डिस्कस करेंगे। लैंग्वेज एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम होता है बहुत सारे Aspirants के लिए कि एवरी कैंडिडेट कोई भी हो जो मदर टंग में कंफर्टेबल फील करते हैं। Everyone is feeling comfortable in mother tongue. The reason is uh, कि you are using that language while uh, talking to your parents, family members, friends and all. But the things ki you have to adopt certain basics, and in fact uh, you can see either you are having opportunity in English and Hindi. In fact uh, आप क्वेश्चन पेपर में ही देखते हो कि you are having language of Hindi and English. अब जस्ट इमेजिन करो कि आप Hindi मीडियम से हो तो आपको लगता है कि क्या मैं Hindi में दूं। जस्ट थोड़ी देर के लिए सोचो कि कुछ ऐसे पीपल हैं जिनका मीडियम जो है वो Hindi नहीं है, आइदर उनका सपोज तमिल है, तेलुगु है, मलयालम है, कन्नड़ है, गुजराती है, उड़िया है, या फिर नॉर्थ ईस्ट का सपोज कोई लैंग्वेज है। अब जस्ट इमेजिन करो if every person is so कि I should appear in interview in that uh, language, it is not possible uh, कि arrange for every language. हाँ, yes, nowadays technology is available so that simultaneous uh, translation can be done in different language. That happens in parliament, for example. But there, this is not like uh, things. English आपका ऑलरेडी पेपर टू में जो है मिनिमम स्टैंडर्ड का आपसे English चेक किया गया है। जो पेपर टू में आपके 120 मार्क्स के हैं वो तो ओनली English में ही है। और बिलीव मी, आपने एटलीस्ट इस 120 जो मार्क्स हैं इसमें ठीक ठाक नहीं किए हो तो बहुत डिफिकल्टी आपके पास होती है। कुछ एक Aspirants होते हैं, आ, हमेशा बोलते हैं कि 80 मार्क्स का तो ऐसे है, क्या हम उसमें 60 ले आएंगे? तो 60 ले आए तो हमारा इसमें बस बहुत कम आए, तो ये 60 आप इतने आप टैलेंटेड नहीं हो, मैं ऑलवेज यही बोलता हूं, यदि आप इतने डिजर्व करते हो तो ये वाला कंपोनेंट भी कर सकते हो। तो बिलीव मी, English इतनी डिफिकल्ट नहीं है जितना कि इसको हम यदि नहीं प्रॉपर तरीका से प्रिपरेशन करते हैं तब समझते हैं। इनफैक्ट किसी के लिए भी जो लैंग्वेज में जो कंफर्टेबल है उसके लिए वो आसान होता है। अब जस्ट इमेजिन करो कि आप कहीं दूसरी जगह चले जाओ, फॉर एग्जाम्पल आप Hindi मीडियम से हो, ये, आ, आपको बोला जाए कन्नड़, तो कन्नड़ आप नहीं समझोगे, लेकिन जो कन्नड़ वाले हैं उनको Hindi प्रॉपर तरीका से उनको डिफिकल्टी होती है, लेकिन इंग्लिश एक ऐसा चीज है जिसको आपको ऑलरेडी बताया गया है कि yes you have to do. In fact her board में, चाहे आप किसी भी बोर्ड से हो, टेंथ स्टैंडर्ड में एटलीस्ट आपने इंग्लिश जरूर रखा है। तो टिल टेंथ स्टैंडर्ड की ही जरूरत होती है। जब हम इंटरव्यू में बोलते हैं, जब हम क्वेश्चन का रिप्लाई करते हैं, तो ये नहीं होना चाहिए कि आप फ्लुएंट इंग्लिश बोलने लगोगे। जो कैंडिडेट, जो एस्पिरेंट फॉर एग्जांपल कॉन्वेंट स्कूल या मिशन के स्कूल या फिर अच्छे जो इंग्लिश मीडियम के स्कूल है वहाँ स्टडी किए हैं, तो आप उस लेवल का फ्लुएंट इंग्लिश तुरंत नहीं बोलना शुरू कर दोगे। लेकिन बेसिक्स की जरूरत होती है, आपको डिफिकल्ट वर्ड्स चूज करने की जरूरत नहीं है। हाँ, wherever you face difficulty, there are certain circumstances when you are not feeling comfortable, then you should express that word और that expression in Hindi. कुछ ऐसी चीजें होती है। सो इनफैक्ट आप जितनी भी कम्युनिकेशन uh, देखते हो, a lot of time pure जो इंग्लिश में भी आप न्यूज वगैरह या कुछ ऐसा देखते हो, तो कुछ ऐसी आज के डेट में होती है कि कुछ वर्ड्स जो होते हैं कॉमन होते हैं जो हिंदी में भी यूज किए जाते हैं और इंग्लिश में भी यूज किए जाते हैं। तो इस वीडियो में हम कुछ बेसिक्स जो कैंडिडेट्स के आपके हो सकते हैं, ये डाउट्स हों, कुछ जो कैंडिडेट्स डाउट रेज करते हैं तो उसके संबंध में मैं आपसे बात कर रहा हूं। हाँ, अब जो जिनका जिनका आपका ऐसा नहीं है सबका अलग-अलग प्रॉब्लम होगा, तो कुछ एक जो कॉमन प्रॉब्लम है, जो कुछ Aspirants ने कॉमन प्रॉब्लम अराइज किए हैं, या फिर जो पास्ट कैंडिडेट जो ऑलरेडी या तो सेलेक्टेड हो गए या फिर अनफॉर्चुनेट रीजन से सेलेक्ट ना हुए लेकिन इंटरव्यू में उन्हें अच्छा मार्क्स मिला। ए लॉट ऑफ कैंडिडेट होते हैं ना कि इंटरव्यू में सपोज आपको 105 मार्क्स मिले, तब भी आपका सिलेक्शन नहीं हो सकता है यदि आपका रिटर्न में ठीक ठाक नहीं है। और किसी का 75 मार्क्स भी है और इंटरव्यू में तो वो सेलेक्ट हो जाता है, 105 वाला भी नहीं होता। तो आपका ऑल थ्री कंपोनेंट्स मिला करके होता है। और जो भी आप जाते हो तो आपको एक्सेलेंट की जरूरत नहीं होती है। हर कंपोनेंट्स के अपने मार्क्स हैं और वो मार्क्स ऑब्वियसली है डिसाइडेड नहीं है। इंटरव्यू में ये नहीं लिखा हुआ है कि इस कंपोनेंट के इतने मार्क्स मिलेंगे, लेकिन हाँ, जिसकी लैंग्वेज पे पकड़ है, जिसकी लैंग्वेज पे कमांड है, वो उसे ऑब्वियसली बात है उसका बेनिफिट मिलेगा। इनफैक्ट जब मैं कैंडिडेट्स का देखता हूँ जो कॉपी होता है, तो ए लॉट ऑफ कैंडिडेट होते हैं ना तो हिंदी सही से लिख पाते हैं ना इंग्लिश सही से लिख पाते हैं। हिंदी में भी आ, कुछ कैंडिडेट का ये हुए कि हमने हिंदी पढ़ा। इनफैक्ट तब मुझे बहुत बार दुख होता है कि कुछ कैंडिडेट होते हैं कि थ्री इयर्स कंटिन्यूअस ग्रेजुएशन में हिंदी साहित्य पढ़े, या कुछ ऐसे हैं जो फॉर एग्जांपल मास्टर्स कर रहे हैं आ, हिंदी में और हिंदी वो प्रॉपर तरीका से नहीं लिख पाते हैं, या कुछ ऐसे हैं जो मास्टर्स किए हुए हैं इंग्लिश में और इंग्लिश को सही से नहीं लिख पाते हैं, तो वहां प्रॉब्लम क्रिएट होता है राइटिंग में भी।
सेम सिचुएशन स्पीकिंग में भी है कि आपका DAF कुछ और कहता है और आप प्रेजेंट कुछ और कर रहे हो। फॉर एग्जांपल, जैसे मैं अभी कुछ कैंडिडेट से बात किया, अब आप एक मेट्रो सिटी में रहे, आप एक ब्रांड के इंजीनियरिंग कॉलेज से फोर इयर्स बीटेक किए, उसके बाद आप बोलते हो कि मैं अ, Hindi में अधिक कंफर्टेबल हूँ, that creates problem. ठीक है कि आप एक तरफ आप बहुत सारी चीज़ों को डिफाइन कर रहे हो कि हम इस चीज़ में अच्छा हैं, हम किसी भी चीज़ को आसानी से लर्न करते हैं, या फिर मैं गोल्ड मेडलिस्ट रहा। जस्ट आप गोल्ड मेडलिस्ट रहे, आप लर्निंग की एडेप्टेबिलिटी आपकी है, आप क्विक लर्नर हो, उसके बाद आप ये बोलोगे कि नहीं मैं इस लैंग्वेज में कंफर्टेबल नहीं हूँ, तो आप जस्ट इमेजिन करो, सोचो कि जो साउथ इंडिया के हैं जिनको प्रॉपर Hindi नहीं आती है, लॉट ऑफ कैंडिडेट होते हैं जिनको प्रॉपर इंग्लिश भी नहीं आती है, उनके लिए बहुत डिफिकल्ट होता है। ऐसा फॉर एग्जांपल एक इंटरेस्टिंग स्टोरी है कि आ, के कामराज का आपने नाम सुना होगा, कामराज प्लान वगैरह भी आपने पढ़ा होगा। तो कामराज कभी कांग्रेस के प्रेसिडेंट हुआ करते थे। तो वंस जब लाल बहादुर ये जवाहरलाल नेहरू जी का डेथ हुआ, तो ऐसा एक सिचुएशन हुआ कि चूंकि के कामराज कांग्रेस के प्रेसिडेंट थे, तो कुछ लोगों ने बोला कि कामराज जी आप ही क्यों नहीं प्राइम मिनिस्टर इंडिया के बन जाते हैं, आप बन जाइए। तो बोले नहीं, I can not be prime minister of India, no Hindi no English. Obviously वो मद्रास, द then Madras province के लीडर थे और उनको अपना लैंग्वेज छोड़ करके, यानी कि तमिल छोड़ करके प्रॉपर और लैंग्वेज नहीं आती थी। तो ना तो उनको बोला उन्होंने खुद कि ना English, no English no Hindi. तो जब Hindi और इंग्लिश दोनों नहीं आ रहा है आपको, तो आप एज ए प्राइम मिनिस्टर बनोगे। हाँ, नो डाउट आपके लिए आज के डेट में सारी चीजें उपलब्ध है, लेकिन तब तत्काल के तब आज से फिफ्टी प्लस ईयर्स पहले जो है सिचुएशन डिफरेंट था। तो जस्ट सोचो कि जो ऐसे कैंडिडेट हैं उनके साथ प्रॉब्लम है। अब जस्ट इमेजिन करो कि आपने तो Hindi मीडियम से यदि आप हो तो आपके पास विकल्प था कि एसे को Hindi या इंग्लिश दोनों में किसी में लिख सकते हो, लेकिन जो जिनका Hindi मदर टंग नहीं है, Hindi नहीं जानते हैं, उनके पास तो विकल्प है कि ओनली इंग्लिश में लिखें। तो आप इस पॉइंट ऑफ व्यू से ध्यान रखो। और आपके पास टाइम दिया जा रहा है, आपको ऐसा नहीं कहा जा रहा है ना कि रैंडम आप एपियर हो जाओ। जस्ट फॉर एग्जाम्पल आपका रिटर्न का जो रिजल्ट है वो आपका अक्टूबर मंथ में आया, तो सोचो अक्टूबर मंथ में आपका रिटर्न का रिजल्ट आया, और आपका फिजिकल मेडिकल जो भी हुआ हो गया, उसके बाद आपके पास मोस्ट प्रोबेबली आपका मई एंड या मेरे अनुसार जून में आपका इंटरव्यू होना है। तो जस्ट सोचो आपके पास सेवन मंथ्स के आसपास टाइम मिल रहा है, तो उसमें बेसिक्स तो आप इंग्लिश कर ही सकते हो, या इनफैक्ट तब से भी नहीं कर रहे होते, आज से भी आप बेसिक्स कर सकते हो। तो इसमें कुछ डाउट्स जो क्वेश्चंस क्यूरी है Candidates का आपका भी हो सकता है, तो आप उसको देखो और जो फिट आपको बैठता है उसको आ, करो। और फिर ऑब्वियसली है कुछ क्वेश्चंस क्यूरी डाउट्स होगा, तो सम बेसिक डाउट्स जो हैं कुछ मैंने ये लिया है इस स्लाइड में और नेक्स्ट स्लाइड में भी। ये पहला जो क्वेश्चन कैंडिडेट का होता है कि is English compulsory during interview. देखो कंपलसरी नहीं है, लेकिन आज के डेट में है जो स्ट्रेस वो करते हैं कि इंटरव्यू को देने के लिए इंग्लिश मीडियम में ही, इस वजह से कि आप एक गेस्टेड ऑफिसर होने वाले हो, आप directly appointed gazetted officer DSGO आप कहे जाते हो, ठीक है, DSGO directly appointed gazetted officer. अब आप भारत सरकार के डायरेक्टली अपॉइंटेड गेस्टेड ऑफिसर हो, यानी कि one of the cream job में हो, तो उसके लिए बेसिक आपके पास इंग्लिश की जरूरत होती है। अब ये कंपलसरी नहीं है, जिन लोगों ने पेपर टू को इंग्लिश ये हिंदी में लिखा है तो उनके पास एक तरह से ये कहीं ना कहीं लीवरेज होता है कि they can choose as Hindi. लेकिन आज के डेट में क्या करते हैं, जो इंटरव्यू पैनल है और या फिर चेयरपर्सन जो भी बोर्ड के हैं, तो वो कहते हैं कि सी द थिंग्स की you should speak in English. Uh, this happened uh, la last year also, this time also, means for 2020 aspirants uh, whose interview was in December uh, 2021. तो कुछ uh, some aspirants said कि sir I asked uh, permission uh, to say in uh, Hindi, but they said कि please reply in English and uh, believe me, uh, believe us, we will not deduct any marks for your bad English or even if uh, there are some problem in English. So howsoever you feel, you should reply in English. So this thing is happening. One more incident, uh, incident means in fact uh, uh, things I, I should discuss with you कि जो आपका C I S F for example C I S F L D C जो एग्जाम होता है, ठीक है, तो C I S F L D C में जो AssistantCommandant फॉर एग्जांपल अभी 23 Aspirants जो भी 23 ऑफिसर सेलेक्ट हो गए, यानी कि उसमें जो सी I S F में ही ऑलरेडी है उनके लिए होता है, तो उनको थ्री अटेम्प्ट टोटल दिया जाता है। तो उसमें जस्ट इमेजिन करो कि उसमें जो फॉर्म भराया जाता है उस फॉर्म में आपके वाले DAF में ये ऑप्शन नहीं मांगा जाता है कि आप जो इंटरव्यू है वो इंग्लिश या हिंदी में दे रहे हो, लेकिन उनके वाले में वो मांगा गया कि आप हिंदी या इंग्लिश किसमें इंटरव्यू देना चाहते हो। लेकिन उसमें भी जिनका Hindi भी होता है तो समटाइम बोर्ड जो होते हैं वो स्ट्रेस करते हैं कैंडिडेट को कि प्लीज स्पीक इन English, तो आपको अपने एंड से तैयार रहना चाहिए। हाँ, ये ठीक है कि हर कैंडिडेट का जो लैंग्वेज है, लैंग्वेज क्या है, एक, एक तरह से टूल है, एक तरह से मैकेनिज्म है कि हम जिससे कम्युनिकेट कर पाएँ। अब जस्ट फॉर एग्जांपल लो कि आप कहीं गए, अ, कोई ऐसे जगह पे जहाँ की आप वहाँ का लैंग्वेज नहीं जानते हो, तो आप आपके पास क्या विकल्प है किसी भी चीज को। फॉर एग्जांपल आप, अ, जस्ट एग्जांपल लो कि आप कहीं शॉप में जाते हो, कोई आइटम आपको जरूरत है, अब आप उनके लैंग्वेज को नहीं जान रहे हो और सपोज English भी वहां नहीं चल रहा है या जो भी आपकी लैंग्वेज नहीं चल रही है, तो आइदर आप उस वस्तु को देख करके ये कह सकते हो कि हाउ मच फॉर दिस, तो अब वो उस चीज को बोलेंगे, तो शायद आप अब फिर मनी वगैरह का होगा कि कितने हम मनी दें, तो दैट ऑल इज problematic sometime. लेकिन जस्ट इमेजिन करो कुछ एक आपका कॉमन ऐसा लैंग्वेज हो जो बेसिक, अ, वो भी जान रहे हैं और आप भी जान रहे हो, तो वो समस्या का समाधान हो सकता है। तो लैंग्वेज क्या है, एक enabler है, it is not a barrier. In fact barrier के तौर पे तब होता है जब, हाँ, अब फॉर एग्जांपल आपको अचानक बोले चाइनीज बोलिए तो आप नहीं बोल सकते हो ना, लेकिन जस्ट इमेजिन करो कि आपका ये टारगेट हो कल के डेट में, जस्ट इमेजिन करो कि कोई AssistantCommandant का 3 साल बाद तैयारी करने वाले हैं या जो उनको भी है कि 2 साल बाद, अब ये रहे कि चाइनीज में एक ऐसे लिखना पड़ेगा, तो बिलीव मी जिनका पैशन होगा वो चाइनीज भी सीख जाएंगे। हाँ, लेकिन रैंडम यदि ये बोला जाएगा कि आप गए एग्जाम हॉल में और ये बोला जाएगा कि अब ऐसा है कि आपको चाइनीज में बोलना पड़ेगा, तब आपके लिए पॉसिबल नहीं है। लेकिन English ऐसा चाइनीज नहीं है या English आपका, अ, स्पेनिश नहीं है। आप English को बेसिक हर किसी ने 10th में पढ़ा है, तो जिन लोगों ने ऐसे Hindi में लिखा है उनके पास लिटिल लेवरेज है कि आप Hindi में कर सकते हो। यू कैन आस्क परमिशन कि sir can, sir ma'am whatsoever कि कैन आई स्पीक इन Hindi. अब वो आपको यदि बोलते हैं कि नहीं, you have to speak in English, तो ठीक है, uh, बीच आप ये बोलोगे कि yes, okay sir, but some words I am not comfortable there, I can use Hindi words, तो ऑब्वियसली वो बोलेंगे यस। या फिर बीच में कुछ ऐसी चीजें आती है कि you are speaking, you are communicating, you are replying, in the mean time there are some words और some expression which you are not able to express that in English, then you can use their Hindi, uh, language. Okay.
सो English as such उस लेवल में कंपलसरी नहीं है, but in nowadays generally they are asking aspirants to speak in English because जो English वाला है वो कंपोनेंट एवरीवन इज अंडरस्टैंडिंग। अब फॉर एग्जांपल बोर्ड में कुछ ऐसे मेंबर हैं जो शायद Hindi को नहीं प्रॉपर तरीका से समझ सकते हैं, कुछ ऐसे हैं फॉर एग्जांपल साउथ इंडिया के हैं या कोई नॉर्थ ईस्ट के उस लेवल के हैं, या जस्ट इमेजिन करो कि किसी कोई ऐसे हैं जो यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर रहे हैं लेकिन वो हमेशा English यूज़ किए हैं, या कोई जस्ट इमेजिन करो कि एयरफोर्स के वाइस मार्शल रह चुके हैं, तो उस ढंग से ऐसी चीज़ें होती है। तो ऐसा कंपलसरी नहीं है, आप यूज कर सकते हो, लेकिन अपने को मेंटली प्रिपेयर रखो English में। अब नेक्स्ट ये है कि if they are allowing, suppose कि दे अलाउ इन Hindi, तो एक कैंडिडेट का ये होता है क्वेश्चन कि does Hindi medium fetch less marks? My answer is no. I have seen this with practical marks. There are many candidates who were more fluent in English. Their communication skills in English was far better, but they fetched less marks than many of those candidates who were not fluent. तो सिर्फ लैंग्वेज का खेल नहीं है, एन नंबर ऑफ फैक्टर्स हैं। वो फैक्टर्स आपका जैसे ही आप इंटर करते हो रूम में तो वो आपका किस ढंग से आप चल रहे हो, किस ढंग से चेयर को पुल कर रहे हो। जैसे मैंने बताया कि एक स्टूडेंट मेरा ऑब्वियसली है, he completed training, now he is serving as a 3 star, obviously insignia में अपना लगा रहा, तो उसने ट्रेनिंग कंप्लीट कर ली। वन टाइम उसका नहीं हुआ, इस वजह से नहीं हुआ कि उसकी इंटरव्यू में जो पर्सनालिटी वो खड़ा इस ढंग से होता था बेचारगी की हालत में। कभी भी आप बिलीव मी, आप यदि एज ए ऑफिसर के लिए, आप डायरेक्टली अपॉइंटेड गजेटेड ऑफिसर के लिए आप ट्रेनिंग के लिए इंटरव्यू के लिए जा रहे हो तो बेचारगी की हालत में नहीं जाओ। आप ऑलरेडी मोर देन 99% एस्पिरेंट से बेटर हो। इनफैक्ट समटाइम 99.995%, 99.6% कैंडिडेट जो एपियर उस एग्जाम में हुए उससे आप बेटर हो। और हर कोई तो गजेटेड ऑफिसर का फॉर्म नहीं भरते हैं, ऐसा नहीं है ना। रेलवे वाला में फॉर एग्जांपल देखो एनटीपीसी में करोड़ प्लस फॉर्म भरे, लेकिन यहाँ करोड़ प्लस तो नहीं है, यहाँ हर लोग नहीं फॉर्म भरते हैं, यहाँ वही फॉर्म भरते हैं जिनको लगता है कि यस हम इतने एलिजिबल हैं, इतनी हमारी कैपेबिलिटी है, ठीक है। तो आप ऑलरेडी उस लेवल में हो, तो आप किस ढंग से खड़ा होते हो, किस ढंग से आप चीज़ों को रिप्लाई करते हो, आपका जेस्चर पोस्चर क्या होता है, सिर्फ और सिर्फ जो है मीडियम कम्युनिकेशन का वो मायने नहीं रखता है। आप बहुत अच्छा फ्लुएंट इंग्लिश बोल रहे हो, पूरा एकदम पोएटिक लैंग्वेज में, लेकिन आप प्रॉपर कोई चीज़ का रिप्लाई, क्वेश्चन का रिप्लाई नहीं दे रहे हो, हर चीज़ को घुमा फिरा करके, वो जैसे राहुल गांधी वाली इंटरव्यू है कि वीमेन एम्पावरमेंट ही सब चीज़ है, देश कैसे आगे बढ़ेगा तो वीमेन एम्पावरमेंट कर रहे हैं, तो उस ढंग से नहीं होना चाहिए कि आप उस चीज़ को करोगे। Hindi मीडियम आपको एज सच जो है वो लेस मार्क्स फेच नहीं करता है, आपका हर कंपोनेंट मायने रखता है। हाँ, वो प्रभावित होता है जहाँ उन्होंने आ, बोला ठीक है चलो communicate in English, whatsoever happens, uh, build, uh, not uh, deduct your marks, and uh, wherever you are feeling uncomfortable you can switch to Hindi, uh, for some words or some sentences, otherwise you have to, uh, do that in English. But if they are properly allowing, uh, in, uh, Hindi also, you should not use pure Sanskritized words. जो प्योर संस्कृताइज्ड वर्ड्स को नहीं यूज करना है, जो कॉमन पैरेललेंस में जो वर्ड्स यूज हो रहा है उसको यूज करना है। तो आपको जो है इसके लिए लैंग्वेज के लिए Hindi में यदि देते हो तो मार्क्स आपके नहीं कटेंगे, ठीक है। अब है can I use mix of both Hindi and English? Yes, जो अनकंफर्टेबल फील करते हैं तो आप उसको यूज कर सकते हो, लेकिन स्टार्ट आप एक तरह से Hindi में या इंग्लिश में कर सकते हो। इंग्लिश में जैसे चल रहा चल रहा, बीच में कुछ ऐसी चीजें होती है तो विद ड्यू परमिशन आप उसको यूज कर सकते हो। इनफैक्ट देखोगे कि आज के डेट में बहुत सारी जो कम्युनिकेशन है वो उसी सेंस में चलता है कि मेजोरिटी इंग्लिश में चल रहा, बीच बीच में उसमें कुछ Hindi के सेंटेंसेस आते हैं। इनफैक्ट जैसे कुछ बुक्स वगैरह भी मैं मल्टीपल टाइम इस चीज़ को डिस्कस कर चुका हूँ। For example so many authors ऐसे हैं, लेकिन मैंने वन ऑथर जो I am Ahmedabad की स्टूडेंट रह चुकी हैं, तो uh, रश्मि बंसल, उन्होंने कई बुक्स लिखे हैं, तो उसमें मैंने दो तीन पढ़े हैं। तो for example connect the dot, stay hungry stay fully, I have a dream, और बहुत सारे हैं, तो थ्री मैंने उनको पढ़े हैं। तो उसमें वो एक तरह से ना कम्युनिकेशन के लैंग्वेज में लगता है ना कि आपसे सामने बात कर रही है, उस सेंस में लिखती हैं, तो उसमें बीच बीच में वो Hindi वाले सेंटेंसेस को भी यूज करती हैं। तो आज के डेट में ये बेस्ट वे है, आप मेजोरिटी चीज़ें को इंग्लिश में यूज करो और कुछ एक जो सेंटेंसेस है वो उसको Hindi में कर सकते हो। नेक्स्ट ये है कि I can speak English but not fluently, that does that create problem? No, fluency जो है इंग्लिश का या कोई भी लैंग्वेज का वो वन डे में नहीं आता है। आप उसमें, और ये भी कोई जरूरी नहीं है कि कोई बच्चा आ, प्राइमरी से पढ़ रहा है इंग्लिश तभी उसका फ्लुएंटली होगा। बहुत ऐसे कैंडिडेट हैं जिनको मैं जानता हूँ जो कि, अ, टेंथ प्लस, अ, टेंथ कर लिए, ट्वेल्थ कर लिए, ट्वेल्थ के बाद उन्होंने एक्चुअल में इंग्लिश में थोड़ा बहुत, अदरवाइज उनके हाथ बहुत तंग हुआ करते थे, तो टेंथ ट्वेल्थ के बाद एक तरह से प्रॉपर तरीका से इंग्लिश स्टार्ट किए, इंग्लिश में वर्क करना स्टार्ट किए, लेकिन उनका बहुत अच्छा हो गया। अ, और कुछ ऐसे हैं जिनका फॉर एग्जाम्पल, अ, Hindi प्रॉपर तरीका से Hindi ही बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, लेकिन Hindi में भी उनका फ्लुएंसी नहीं होता। तो लैंग्वेज फ्लुएंसी डिफरेंट चीज होती है। जैसे फॉर एग्जांपल ना, आप रघुराम राजन जी को सुनना कभी, रघुराम राजन, अ, वाज, ऑलवेज एक तरह से first ranker in entire career एक तरह से, और वो एक तरह से अपने आप में आरबीआई के गवर्नर रह चुके हैं, और उसके बाद, अ, ये प्रोफेसर भी हैं अमेरिकन यूनिवर्सिटी में, ठीक है, शिकागो बूथ स्कूल में। अब जस्ट इमेजिन करो कि वो इकोनॉमिक्स फाइनेंस पढ़ा रहे हैं यूएस सिटीजन को, यूएस, अ, पीपल को, और दुनिया के हर पार्ट से लोग वहाँ जाते हैं। आरबीआई के गवर्नर रह चुके हैं, आईआईटी दिल्ली में पढ़ चुके हैं, always, he was the, uh, topper one of the. तो उसके बाद भी आप देखना उनकी जो कम्युनिकेशन, ऐसा नहीं है उनकी कम्युनिकेशन खराब है, लेकिन उनकी वो फ्लुएंसी नहीं है। कुछ ऐसे और पर्सन को देखोगे उनकी ज्यादा फ्लुएंसी होती है, तो ऐसा नहीं है कि उनका वो काम नहीं चल रहा, वो उनकी बहुत अच्छी है, इंग्लिश अच्छी है, लेकिन देखोगे कि जो फ्लुएंसी प्रॉपर होनी चाहिए शायद कहीं उसमें वो भी मिस करते हैं। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है ना कि वो, अ, अपना काम नहीं चला रहे हैं। तो फ्लुएंसी सबका अलग-अलग होता है। कुछ ऐसे लोग हैं जिन्हों, जिनकी कोई अचीवमेंट, अ, उतना नहीं है, शायद कोई कॉल सेंटर में काम कर रहा है और रघुराम राजन से बेटर इंग्लिश बोल सकता है, लेकिन इसका मतलब नहीं है ना कि वो रघुराम राजन से बेटर हो गया। तो that thing is different thing कि आप फ्लुएंसी कोई जरूरी नहीं है। A lot of time, uh, you will, uh, see IAS officer और, uh, sometime, uh, a top class executive, management executive, uh, manager and all. Uh, there are having different types. Uh, so many are repeating the things, uh, including, uh, I myself is doing the same thing. For example, uh, म-, मेरी खुद पढ़ाई जो है Hindi मीडियम में हुई, मुझे बहुत डिफिकल्टी ऑब्वियसली होती थी इंग्लिश में, बट धीरे-धीरे करके ये चीज़ है ना कि जितनी ज़रूरत है, जितने काम की ज़रूरत है, उस चीज़ को मैं करता हूँ। और कहीं ना कहीं आपके साथ कंपल्सन हो कि यस हमें इतना मिनिमम सीखना है, तो आप उस चीज़ को कर सकते हो। तो आप फ्लुएंटली नहीं बोलते हो तो उसका कोई फर्क नहीं पड़ता है। जो आपसे इंटरव्यू पैनल जो आपसे पूछ रहे हैं, आप उसका जवाब दो, आप उसको रिप्लाई करो। दैट्स द थिंग कि what I am asking that communication should reach to me. Sometime क्या होता है कि जब आप पेपर में लिखते हो, अ लॉट ऑफ टाइम मैं देखता हूँ जो कैंडिडेट फॉर एग्जांपल टेस्ट लिखते हैं, तो उनके टेस्ट पेपर में देखता हूँ तो ए लॉट ऑफ टाइम होता है ना कि वो जो कहना चाहते हैं एक्चुअल में वो कह नहीं पाते हैं, लेकिन अब उन्होंने लिखा तो जब मेरे पास यदि टेस्ट लिख रहे हैं तब तो मैं उनको जब फीडबैक देता हूँ, समटाइम मैं कॉल करके जब कॉल पे बात करता हूँ तो मैंने बोलता हूँ कि हाँ ये आप एक्चुअल में यहाँ कहना चाह रहे थे, ये कह नहीं पाए प्रॉपर तरीका से, क्या कहना चाहते थे इसमें। लेकिन एग्जामिनर जो है वो तो आपसे नहीं ना पूछने जाएगा फोन करके, उसको पता ही नहीं है कि किसकी कॉपी है। लेकिन जब यहाँ आप बोलते हो तो कुछ चीजें क्लियर नहीं होती है, तो फिर वो कह सकते हैं कि प्लीज क्लियर इट और, अ, please elaborate more, uh, about it, और यदि आपको समझ में नहीं आता तो फर्दर उस पर क्रॉस क्वेश्चन करते हैं। तो फ्लुएंटली नहीं करते हो तो कोई दिक्कत नहीं। नेक्स्ट जो एक डाउट ये होता है कि I am more comfortable in Hindi and also wrote paper 2 in Hindi in the sense कि ऐसे, ठीक है ना, और बाकी तो कंपोनेंट आपको इंग्लिश में, so which medium will be good for me during interview. देखो ये सेम सिचुएशन उसके ये में है कि हम, अ, क्या करें कि मोर कंफर्टेबल हैं Hindi में और Hindi में भी लिखें। ऑब्वियसली है कि आपका Hindi ज़्यादा बेटर है तो you can ask permission but you should be ready for, uh, English event, ठीक है। तो आप अधिक कंफर्टेबल हो दैट्स फाइन, लेकिन आप बेसिक्स जान रहे हो तो अपने को मेंटली प्रिपेयर रखना है इंग्लिश के लिए, but you can ask permission if they are giving then okay, लेकिन मेंटली अपने को इंग्लिश के अनुसार प्रिपेयर करो। Next, I wrote paper 2 essay in English, can I use Hindi during interview? जब बिलीव मी, जब ये आपने एसे इंग्लिश में लिखा तो आपके पास जो है वो लिवरेज नहीं होता है कि आपको, अ, तब आप ये नहीं कह सकते हो। इनफैक्ट, अ, अ, परमिशन आप तभी मांग सकते हो, लेकिन जनरली जो है तब आपका, अ, राइट नहीं बनता है, क्योंकि ऑलरेडी आपने इंग्लिश चूज किया, इंग्लिश ऐसे लैंग्वेज चूज किया तो आप वो कर सकते हो, ठीक है। तो ये कुछ बेसिक्स, अ, क्वेश्चन थे कि, अ, इंटरव्यू में लैंग्वेज के को लेकर के। जब हम लैंग्वेज को देखते हैं तो लॉट ऑफ टाइम यदि आप प्रॉपर कम्युनिकेशन वगैरह को देखते हो तो ऐसा जो लैंग्वेज प्रॉपर है वो जो है कहा जाता है ना कि ओनली 7% काउंट करता है, बाकी जो 93% है उसमें आपका जेस्चर, पोस्चर, आई कॉन्टैक्ट, ये सारे कंपोनेंट्स भी वर्क करते हैं। ए लॉट ऑफ टाइम होता है ना कि कुछ पर्सन ऐसे होते हैं ना कि जैसे कहते हैं ना कि शकल से तो ये लगता है कि झूठ बोल रहा है, तो आप कुछ ऐसे होते हैं जो शायद, अ, they are not telling, uh, lie, लेकिन उनका जो कॉन्फिडेंस लेवल होता है, जैसे फॉर एग्जाम्पल हमारे प्रधानमंत्री जी हैं, उन्होंने सबको बोला 15-15 लाख रुपए अकाउंट में आ जाएगा, लेकिन इस कॉन्फिडेंस से उन्होंने बोला कि सबको बिलीव हुआ कि 15 लाख आएगा। दूसरा बार में उन्होंने एक तरह से उस पर डायरेक्ट कुछ नहीं बोला, लेकिन कुछ का ये था कि एक बार ही रुक जाइए, 15-15 30 लाख का ही नहीं आपके अकाउंट में आ जाए, या बहुत सारी चीजों को वो बोलते हैं जिसको फुलफिल नहीं करते हैं। तो कोई ऐसा कह सकता है? ऑब्वियसली है, लॉट ऑफ टाइम उनके आप चेहरे को देखो तो लगेगा कि ऐसा एकदम बोल रहे हैं कि एकदम तुरंत उसको पूरा कर देंगे। या फॉर एग्जांपल जितनी स्कीम्स वगैरह, बहुत सारे स्कीम्स इन्होंने स्टार्ट किया, उसका फिर रिकॉर्ड मांगो तो उस पर कोई जवाब नहीं देंगे एक तरह से कि फॉर एग्जांपल संसद आदर्श ग्राम योजना आपने स्टार्ट किया, उसकी क्या स्थिति है, ठीक है ना, तो जो गांव का विकास आप कर रहे थे वो कहाँ पहुंचा, कोई इसका जवाब नहीं है। पंद्रह लाख का क्या हुआ, इसका कोई जवाब नहीं। आ, हिमाचल प्रदेश में फॉर एग्जांपल उन्होंने कहा कि जो सैलरीड पर्सन हैं उनको छूट दिया जाएगा और जो विदेशों से हम पैसा लाएंगे उसका कुछ हिस्सा उनको भी देंगे, या बहुत सारी चीजों को एन नंबर ऑफ, लेकिन उनके चेहरे को देखो तो क्या है, ही इज एक्सपर्ट. पॉलिटिशियंस होते हैं, एक्सपर्ट ही होते हैं। हर बार जैसे वोट मांगने आपके पास आते हैं तो आप वो ऐसा दिखाते हैं कि अगला पांच साल में इनफैक्ट आपको इतना ज्यादा वो सुविधा दे देंगे कि आपको मना करना पड़ेगा कि सर कुछ दिन तो गरीबी में रहने के लिए मौका दीजिए। तो क्या है, वो झूठ वो भी बोलते हैं, लेकिन उनका एक्सप्रेशन ऐसा है, उन्होंने अपने को ट्रेंड इस ढंग से किया हुआ है कि लगता है सही है। तो वो जैसे लास्ट जो एक वीडियो था उसमें हमने ये बताया था ना कि, अ, everyone has a story to tell. तो एक तरह से जो भी कुछ आप ये बोलते हो उसको स्टोरी के फॉर्म में आप वो नरेट करते हो, वो चीजों को एक्सप्रेस करते हो, तो वो आपके लिए अच्छा रहता है। आप जितना अच्छा इंगेज कर पाते हो, जो दर्शक है वो अच्छा, जो क्या है, जो कलाकार है वो जितने दर्शक को बांध सकता है, दर्शक जितने उससे अटैच हो सकते हैं, उतना उसका ये अच्छा होगा, उतना उसका शो सही रहेगा। तो आप एक तरह से जो बोर्ड मेंबर्स हैं, जो चेयरपर्सन और मेंबर्स हैं, जो फोर पीपल हैं, उनको कितना आप अट्रैक्ट कर पाते हो, कितना आप इंगेज कर पाते हो, कितना वो आपके जो कम्युनिकेशन है वो आप जो कुछ कह रहे हो उसमें वो कितना इंटरेस्ट ले रहे हैं। The more interest they are taking the better you you are getting better things, ठीक है ना। तो ये लैंग्वेज के प्रति आप बहुत अधिक uh, ये नहीं रहो कि लैंग्वेज ही decide, n number of components हैं और उस कंपोनेंट को जितना आप सही रखोगे वो सारे कंपोनेंट्स को उतना अच्छा है। ए लॉट ऑफ कैंडिडेट होते हैं कि मैं क्वेश्चन का जवाब नहीं दे पाया, हर वो चीज का डिस्ट्रीब्यूटेड है। ए लॉट ऑफ टाइम जो होता है ना कि कुछ अच्छे कैंडिडेट मार्क्स नहीं प्राप्त कर रहे हैं, कुछ खराब कैंडिडेट्स, तो सारे फैक्टर्स को देखा जाता है। आप किसी एक फैक्टर, हो सकता है किसी एक फैक्टर में आपने बहुत ज्यादा ब्लंडर कर दिया हो, उसका इंपैक्ट आपके दूसरे फील्ड में भी होता है, ठीक है। तो I hope things are clear. कुछ भी क्वेश्चंस, क्यूरी, डाउट्स है तो आप हमें इस व्हाट्सएप नंबर eight five two seven one four six four nine eight या फिर इस Telegram number seven four zero four nine zero nine six six nine पे संपर्क कर सकते हैं, ठीक है। और जिनको भी इंटरव्यू गाइडेंस चाहिए, पेड प्रोग्राम जिनको भी ज्वाइन करना है, वो most welcome. Okay, thank you.